Hello friends, myself Dr Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे बड़ी ही कॉमन जो एक समस्या है बच्चों में, adenoids की जो समस्या है। बट दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए कि बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक ऐसे हेल्थ रिलेटेड उपयोगी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। सो दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे adenoids क्या है, adenoids क्या, उसका एडिनॉइड का treatment है, कैसे ये बच्चों को जो हेल्थ को जो अफेक्ट करता है। दोस्तों adenoids जो है हमारे नोज के पीछे के हिस्से में एक टिश्यू होता है टॉन्सिल के जैसे। यूजुअली ये जो adenoids होते हैं इनका वर्क बेसिकली क्या है कि बच्चे को चार साल तक जो है वो उनको immunity प्रोवाइड करवाने का वर्क होता है। And after the four year usually ये जो adenoids हैं ये धीरे धीरे अपने आप क्या है ख़त्म हो जाते हैं, हमें पता नहीं लगता। दोस्तों कुछ बच्चे जिनको adenoids की जो हम प्रॉब्लम बोलते हैं उनको क्या है ये एट्रोफिक नहीं होके और श्रिंक नहीं होके और ये परसिस्टेंट रहता है, तो नाक के जो पीछे का हिस्सा है, अमूमन दोस्तों ऐसे बच्चे जब रात को सोते हैं तो आपने देखा होगा कि वो घर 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 मुंह से सांस लेते हैं और माउथ ब्रीदिंग करते हैं, और वो जो Snoring टाइप जो बच्चे की आवाज़ आती है, यूजुअली जब बच्चे सोते हैं तो हमें पता नहीं लगता, बट जब वो बच्चे सोते हैं तो ऐसे माउथ ब्रीदिंग से उनको दूसरे को भी वो आवाज़ यूजुअली सुनाई देता है। दूसरा उसका लक्षण होता है दोस्तों कि जो ऐसे बच्चे होते हैं जिनके Adenoid Hypertrophy है, उनको क्या है कि बार-बार कान में दर्द रहता है, क्योंकि हमारे कान और नाक के बीच की जो ट्यूब है उसको भी वो ब्लॉक करके रखता है, जिसको हम यूस्टेकियन ट्यूब बोलते हैं। सो वो एडिनॉइड का जो मास है, एडिनॉइड का जो ट्यूमर है वो उसको ब्लॉक करके रखता है, उसके कारण बार-बार बच्चे के कान में दर्द होता है। बहुत बार क्या है कि कान के अंदर पानी इकट्ठा होने से जो है वो कान से फ्लूइड भी लीक होता रहता है। इसके अलावा दोस्तों आपने देखा होगा अगर परसिस्टेंट, अगर मान लो एडिनॉइड की समस्या है और उसका treatment नहीं होता, लॉन्ग स्टैंडिंग माउथ ब्रीथिंग करने के कारण बच्चे की जो डेंटल स्ट्रक्चर है वो, वो उबड़ खाबड़ हो जाती है, ऊपर नीचे हो जाते हैं। एंड बच्चे को आपको कितना भी खिलाओ उसका जो है वो बॉडी जो है दुबला पतला ही रहता है। तो ये बेसिकली क्या है कि एडिनॉइड जो symptoms हैं जो यूजुअली हमें आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि बच्चे को कुछ ना कुछ हो सकता है कि एडिनॉइड की प्रॉब्लम है। दोस्तों क्या है एडिनॉइड का treatment? एडिनॉइड का जो treatment है दोस्तों, अगर चार साल पहले ही अगर किसी को ये इस टाइप की जो प्रॉब्लम है तो हमें क्या है एटलीस्ट फोर ईयर तक कंजर्वेटिव मैनेजमेंट किया जाता है, उसका वेट करना होता है। दोस्तों अगर चार साल बाद, पाँच साल, छः साल, आठ साल पे ये प्रॉब्लम है तो उसका जो treatment है वो सर्जिकल एडिनोइडेक्टोमी उसका treatment होता है, जिसमें लेजर से जो है वो उसको अंदर के अंदर उस adenoids को जो है वो रिमूव कर दिया जाता है।
दोस्तों, यह बहुत बड़ी विडंबना है कि बहुत बार जब चिकित्सक जो है वो adenoids की समस्या बताते हैं और उसका जो treatment बताया जाता है कि इसको रिमूव करना पड़ेगा, लेजर से हटाना पड़ेगा, बहुत बार क्या है बच्चों के लिए हम सर्जरी कराने के लिए रेडी नहीं होते। पर दोस्तों, ये जो treatment है ये एंटायर एंडोस्कोपिक होता है, इसमें बाहर से कोई चीर फाड़, टाका पट्टी, दर्द, निशान ऐसा नहीं होता। एंड यूजुअली क्या है कि adenoids के बाद जैसे लोगों को एक मिथ होता है कि adenoids की सर्जरी के बाद उसकी आवाज़ चेंज हो जाती है, पहला मिथ। दूसरा मिथ लोगों में ये होता है कि एडिनोइड के बाद ये वापस हो जाते हैं। दोस्तों, दोनों मिथ गलत हैं, बट फैक्ट क्या है कि एक तो adenoids के बाद में क्या है कि बच्चे की जो आवाज़ कभी चेंज नहीं होती, बट एक्चुअली में क्या है एडिनोइडेक्टोमी के बाद जो उसकी नॉर्मली जो आवाज़ होती है वो हो बाद में आती है, क्योंकि जब adenoids नाक के पीछे भरे हुए होते हैं तो उसकी जो साउंड है वो अच्छे से नॉर्मल नहीं होती, मफल साउंड होती है, ब्लॉकेज की साउंड होती है। बट एडिनोइडेक्टोमी के बाद में जो उसकी नॉर्मल साउंड होती है वो यूजुअली होती है। सेकंड, ये जो मिथ है ये भी गलत है कि उसको जो है वो एडिनोइडेक्टोमी के बाद में वो वापस जो है ग्रो कर जाता है। दोस्तों, ऐसा नहीं है, एडिनोइडेक्टोमी लाइफ लॉन्ग के लिए होता है। इनफैक्ट इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि वो अच्छी टेक्निक से होना चाहिए। इसमें क्या है, एक माइक्रो डेब्राइडर, एक अमेरिकन मशीन होती है जो दूरबीन की सहायता से अंदर के अंदर उसको पूरा सेव कर दिया जाता है। सो वापस जो है वो यूजुअली नहीं होता और ये treatment 100% सेफ होता है। इसमें बच्चे को और कहीं कोई बाहर से कोई चीरफाड़ ऐसा नहीं होता है। सो दोस्तों, ये है एडिनोइड की इंफॉर्मेशन, adenoids का treatment. I hope this information is useful for you. You can share this information to your family, friends and colleagues just to create awareness about the adenoid problem. And आपका कोई adenoids के, के रिगार्डिंग कोई क्वेश्चन हो तो आप मेरे कमेंट बॉक्स पे जो है आप पूछ सकते हैं। I def-, I will definitely reply. Thank you.